हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि हम फेसबुक से कैसे अर्निंग कर सकते हैं। फेसबुक से अर्निंग करने के लिए कई सारे ऑप्शंस हैं, जिसमें सबसे पहला मैं आपको बताऊंगा कि फेसबुक में एड ब्रेक के थ्रू अर्निंग हो सकती है। इसके लिए फेसबुक के पेज पर, फेसबुक में हमारे पास एक पेज होना चाहिए और उस पेज पर हमें वीडियोस डालने हैं और उन वीडियोस पर एड्स आएंगे और उन एडवर्टाइजमेंट से जो अर्निंग होगी उसमें फेसबुक हमें शेयर करेगा। दूसरा होता है फेसबुक इंस्टेंट आर्टिकल। फेसबुक पर आर्टिकल लिखने के लिए भी हमें पैसे मिलते हैं। और इसके अलावा जो तीसरा ऑप्शन है वो है प्रोडक्ट या वेबसाइट का प्रमोशन। अगर हमारा कोई वेबसाइट, कोई फेसबुक का पेज है और वो पेज काफ़ी पॉपुलर है, उस पर हम किसी भी वेबसाइट का प्रमोशन कर सकते हैं और वो वेबसाइट जो भी जिस कंपनी की होगी वो हमें पेमेंट करेगी या किसी प्रोडक्ट को भी इसके ऊपर हम प्रमोट कर सकते हैं। इसके अलावा जो नेक्स्ट ऑप्शन हमारा है वो है ऐप रेफरल। बहुत सारी आजकल ऐसी ऐप्स हैं जिन ऐप के थ्रू भी हमें आ, हम अपनी उस ऐप को अपने facebook page पर डाल सकते हैं और उस डालने से हमें रेफरल इनकम हो सकती है। इसके अलावा जो नेक्स्ट है वो है affiliate marketing. Affiliate marketing friends, आपने नाम सुना होगा एफिलिएट मार्केटिंग का। एफिलिएट मार्केटिंग में हम किसी भी अमेज़न, फ्लिपकार्ट या किसी भी इंटरनेशनल साइट्स पर जा कर के जहाँ से हम लोग सामान परचेस करते हैं वहाँ पर अपना एक एफिलिएट कोड क्रिएट कर लेते हैं और उस कोड को अपने facebook page पर अटैच करके, मीन्स उसके प्रोडक्ट को अटैच करके वहाँ पर से हम ट्रैफिक जनरेट कर सकते हैं और उससे जो परचेजिंग होती है उस पेज के थ्रू, तो उस वो भी हम हमें शेयर होगी फेसबुक पर। लेकिन इन सब के लिए फ्रेंड्स जो सबसे बड़ी रिक्वायरमेंट है वो है कि हमारे पास एक फेसबुक का पेज होना चाहिए और उस पर कम से कम दस हज़ार फॉलोअर्स होने चाहिए। तो दोस्तों बने रहिएगा हमारे साथ। आज हम आपको बताएंगे कि facebook page कैसे क्रिएट करते हैं, वो भी मोबाइल के थ्रू। चूँकि ज़्यादातर लोगों के पास मोबाइल है, लैपटॉप और मॉनिटर मीन्स कंप्यूटर नहीं है लोगों के पास, या बहुत लोगों के पास है भी तो, लेकिन ज़्यादातर मोबाइल सभी के पास है। तो मैं मोबाइल से आपको पूरा इंस्ट्रक्ट करूंगा कि कैसे पेज बनाएंगे और कैसे उस पर हम पोस्ट कर सकते हैं, कैसे अपने पेज को प्रमोट कर सकते हैं। सारे मेथड्स इसके अंदर मैं डिस्कस करने वाला हूं, बने रहिएगा हमारे साथ। दोस्तों सबसे पहले जब हम फेसबुक को स्टार्ट करेंगे तो हम नया अकाउंट क्रिएट करेंगे।
तो फ्रेंड्स इसके लिए जैसे ही हम फेसबुक पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरीके की स्क्रीन आएगी। इस स्क्रीन पर हमें क्या करना है कि सबसे पहले हम क्रिएट न्यू अकाउंट पर क्लिक करेंगे। क्रिएट न्यू फेसबुक अकाउंट, इस पर क्लिक करने के बाद हमारे पास जो पेज आएगा यहाँ पर इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। इसमें हमें नेक्स्ट पर क्लिक करना है और नेक्स्ट पर क्लिक करते ही ये कुछ चीज़ें हमसे पूछ रहा है, allow Facebook to access your contacts. मैं इसको अलाउ या डिनाई जो भी करना है मैं कर सकता हूँ। To make messages, phone calls, deny कर देता हूँ अभी मैं इसको। और उसके बाद मैं नेक्स्ट पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर ये पूछ रहा है व्हाट्स योर नेम। नेम मैं यहाँ पर जो भी देना चाहूँ दे सकता हूँ।
और इसको करने के बाद मैं नेक्स्ट पर क्लिक करता हूँ। नेक्स्ट करने करने पर क्लिक करने के बाद ये हमसे डेट ऑफ बर्थ पूछ रहा है। डेट ऑफ बर्थ पर डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद मैं यहाँ डेट ऑफ बर्थ फिल करूँगा। इसके बाद मेल फीमेल या कस्टम, तो इसके बाद मैं मेल पर क्लिक कर देता हूँ। मेल पर क्लिक करने के बाद मुझे नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद ये हमसे कह रहा है कि आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है या sign up with email address. मैं sign up with email address कर देता हूँ। यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये मुझसे पूछ रहा है कि आपका ईमेल एड्रेस क्या है। ईमेल एड्रेस टाइप करने के बाद मुझे यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है और नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद पासवर्ड की डिमांड कर रहा है। पासवर्ड हमें यहाँ पर देना है। पासवर्ड पर क्लिक करने के बाद मुझे नेक्स्ट पर क्लिक करना था। नेक्स्ट पर क्लिक कर दिया मैंने। अब ये दे रहा है फिनिशिंग साइनिंग अप, मीन्स आपका काम फिनिश हो चुका है, जो आप साइन अप कर रहे थे आपका अकाउंट क्रिएट हो गया है। लेकिन अभी आपसे ये डिमांड कर रहा है कि आपको साइन अप करना है या sign up without uploading my contacts. तो मुझे अपने कॉन्टैक्ट्स को अपलोड अगर नहीं करना है तो हम ऊपर वाले पर, नीचे वाले पर क्लिक करेंगे और नहीं तो हम ऊपर वाले पर क्लिक करेंगे। हमने यहाँ पर sign up without uploading my contacts पर क्लिक किया। इस पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से स्क्रीन आ जाएगी। ये कह रहा है कि कोई आपको हार्डर पासवर्ड लेना है। मैंने पासवर्ड बहुत सिंपल ले लिया था, तो इस पासवर्ड मैं चेंज कर देता हूँ यहाँ से। और हार्डवेयर पासवर्ड लेने के बाद अब इसने पूरा हमें मैसेज दे दिया कि now your account is created. अब ये कह रहा है कि आपको अपना पासवर्ड यहाँ पर सेव करना है या नहीं सेव करना। अगर आप पासवर्ड को सेव कर लेते हैं तो फ्यूचर में जब भी आप फेसबुक को खोलेंगे तो आपको पासवर्ड नहीं टाइप करना पड़ेगा, वो पासवर्ड कंप्यूटर से पिक कर लेगा या आपके मोबाइल से पिक कर लेगा। तो मैं वैसे सेव पासवर्ड यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। पासवर्ड क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके की स्क्रीन आएगी जिसको मुझको ओके कर देना है। फिर ये कंफर्मेशन कोड पूछ रहा है, इस कंफर्मेशन कोड को मुझे यहाँ डालना है। इसके बाद मुझे कंफर्म पर क्लिक कर देना है और ये पूछ रहा है कि आपको कोई प्रोफाइल फ़ोटो सेट करनी है, अगर करनी तो आप कर सकते हैं, नहीं तो मत करिए। और इसके बाद यहाँ से इसको हम स्किप कर सकते हैं। स्किप करने के बाद यहाँ से फाइंड फ्रेंड्स, इससे भी स्किप कर दीजिए। और इसके बाद ऐड फ्रेंड्स कह रहा है, इससे भी मैं यहाँ से स्किप कर दे रहा हूँ। अब यहाँ से हमारा अकाउंट पूरा पूरा तैयार हो गया है। इंस्टॉल्ड मैसेंजर की बात कर रहा है, इसको मैं नॉट नाउ कर देता हूँ। अब इसके बाद आपको अपने फेसबुक अकाउंट पर आना है और अकाउंट में आने के बाद ऊपर आपको थ्री डॉट्स दिख रहे हैं। आपका जो अकाउंट था वो अकाउंट ये एक्टिव है। एक्टिव होने में ऊपर थ्री जो थ्री लाइंस दिख रही हैं, इस लाइंस पर हमें क्लिक करना है। लाइंस पर क्लिक करते ही आपको आपका अकाउंट का नाम यहाँ दिख जाएगा, शायद ट्रेन जो मैंने दिया था टेम्प्रेरी नाम, और उसके बाद कई सारी चीज़ें नीचे दिखेंगी। यहाँ देखिए लोगो, सेटिंग्स, और यहाँ पर एक ऑप्शन दिखा रहा है हमें पेजेस का। तो हम पेज पर क्लिक करेंगे क्योंकि हमें पेज क्रिएट करना है। हम पेज पर जाते हैं और पेज पर क्लिक करते ही हमारे पास जो पेज आएगा वो इस तरीके का होगा। यहाँ पर यह कह रहा है कि आपको अपना पेज क्रिएट करना है। मैं यहाँ पर क्रिएट पर क्लिक करता हूँ और क्रिएट पर क्लिक करते ही यहाँ पर जो स्क्रीन आएगी वो इस तरीके से होगी। इसके बाद आपको गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है। गेट स्टार्टेड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आएगा नेम योर पेज, पेज का कोई नाम देना चाहते हैं। मैं इसका नाम यहाँ पर फ्लिप शॉप दे देता हूँ और फ्लिप शॉप देने के बाद ये लिख रहा है I want to use this page to sell products और प्रोवाइड सर्विसेज। इसके लिए मुझे अभी कुछ नहीं करना है, केवल मुझे यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद फिर यह हमें दिखा रहा है कि ये पेज आपने किस पर्पज़ के लिए बनाया है। अगर प्रोडक्ट या सर्विसेज के लिए बनाया है, या आर्ट के लिए बनाया है, या म्यूजिशियन या बैंड के लिए बनाया है, या पर्सनल ब्लॉग है, जिस भी पर्पज़ के लिए बनाया है उस पे, उस पेज को आप यहाँ पर, यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे कि मुझे क्या करना है। मैंने यहाँ पे प्रोडक्ट और सर्विसेज पर क्लिक किया और प्रोडक्ट पर सर्विसेज पर क्लिक करने के बाद मुझे नेक्स्ट पर क्लिक कर दूंगा, या और भी चीज़ें तो ले सकते हैं, या तो अगर आप चाहें तो यहाँ पर सर्च भी कर सकते हैं कि कौन सी चीज़ मुझे लेनी चाहिए। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद ये आपसे कह रहा है कि आपको कोई अपनी वेबसाइट, जो अगर आपने कोई वेबसाइट बना रखी है तो उस वेबसाइट का यहाँ पर लिंक दे दीजिए। तो की वेबसाइट अभी आपकी स्टार्टिंग में ऑब्वियस है, आपकी, आपकी कोई वेबसाइट नहीं होगी, तो आप यहाँ पर सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद ये कह रहा है pages with profile picture show up higher in search result, मतलब आपकी यहाँ पे कोई अगर प्रोफाइल पिक्चर होगी तो बहुत अच्छा रहेगा, सर्च रिजल्ट्स में जल्दी आती हैं वो। तो इसके लिए हम यहाँ पर कोई प्रोफाइल पिक्चर सेट करेंगे। इसके लिए हमें ऐड ए प्रोफाइल पिक्चर पर क्लिक करना है और प्रोफाइल पिक्चर पर क्लिक करने के बाद जो पिक्चर्स मुझे दिखेंगी स्क्रीन पर, उसमें से अगर कोई मैंने सेव की, कोई भी मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ और सिलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ से डन कर देता हूँ। आपका जो आपको अच्छा लगे वो आप प्रोफाइल पिक्चर ले सकते हैं। मैंने तो ये टेम्परेरी बनाया हुआ है, इसको क्रॉप भी कर सकते हैं। इसको मैं सेव चेंजेस पर क्लिक कर देता हूँ। प्रोफाइल पिक्चर जो है यहाँ पर सेट हो गई है। अब इसके बाद मुझे क्या करना है, ये आपसे कह रहा है कि अगर आप चेंज फोटो करना चाहते हैं तो चेंज फोटो कर सकते हैं। चेंज फोटो पर क्लिक करेंगे तो फिर से आपको ऑप्शन दिखा देगा। अब चूंकि हमें चेंज फोटो नहीं करना है तो हम वापस आ जाएंगे यहाँ से और आगे बढ़ेंगे और नेक्स्ट पर क्लिक कर देते हैं। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद ये कह रहा है add a cover photo. Cover photo में आपको क्या लगाना है, कवर फोटो आपको जैसे ही लगानी है, ऐड ए कवर फोटो पर क्लिक करिए और कवर फोटो में आप कुछ भी इसमें से ऐड कर सकते हैं। चलिए मैं इसको लगा देता हूँ और डन पे क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद सेव पर क्लिक करते हैं तो ये हमारी कवर फोटो भी ऐड हो गई यहाँ पर। और ऐसा नहीं है कि जो फोटो आपने लगा दी वो फाइनल हो गई, अगर आप फ्यूचर में इसे चेंज करना चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं। चेंज फोटो का ऑप्शन आपको मिलेगा, यहाँ से आप इसको चेंज कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप देखना चाहें अपने पेज को कि हमारा पेज कैसा आएगा तो आप यहाँ पर विजिट पेज पर क्लिक कर देंगे। विजिट पेज पर क्लिक करने के बाद आपको ये दिखा रहा है कि आपका जो पेज आपने क्रिएट किया है वो पेज कैसा आएगा। ये बता रहा है कि आपका जो पेज है कुछ इस तरीके से आएगा। कुछ इंपॉर्टेंट नेक्स्ट स्टेप्स बता रहा है। To get this page setup for success there are few important things you need to do, you can complete them now और come back later to finish. कह रहा है अभी कुछ चीज़ें बाकी हैं, उसको आप अभी चाहे तो करें और चाहे तो बाद में करें, बट आपको करना है ताकि पेज अच्छा रहे आपका। अभी मैं यहाँ पर, अभी मैं यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ और इसके बाद इनवाइट फ्रेंड्स कह रहा है, तो आप फ्रेंड्स को इनवाइट करने के लिए बोल रहा है, आप चाहें तो कर सकते हैं।
इनवाइट फ्रेंड्स, और इसको स्लाइड करते हुए देख रहा है कि create post. This is important because photo, video और written post help people understand what this page is about. अगर आप चाहें तो यहीं से पेज भी, सॉरी, एक पोस्ट भी क्रिएट कर सकते हैं। इतना सब करने के बाद अगर आपका कोई वर्क जैसे कंप्लीट योर पेज ये दिखा रहा है, कंप्लीट योर पेज दिखाने के बाद ये बोल रहा है ऐड ए बटन। अगर आपको कोई बटन यहाँ से ऐड करना है तो अब यहाँ पर ऐड बटन पर क्लिक करेंगे और यहीं से आपको वो बटन्स दिखाएगा कि आपको कौन सा बटन, चूँकि कई बार होता है कि किसी वेबसाइट या पेज पर जब हम जाते हैं तो वो हमें कोई बटन शो करता है कि भाई आपको कॉल करनी है या आपको कुछ शॉपिंग करनी है या बुक नाउ कुछ भी बुकिंग करनी है, तो उस तरीके का बटन यहाँ पर हम लगा सकते हैं। जैसे बुक नाउ पर मैं क्लिक करता हूँ तो बुक नाउ करने से यहाँ पर एक बटन हमारा ऐड हो जाएगा, appointments on Facebook, grow your business with a free booking tool to manage. इस तरीके से ये एक बटन ऐड कर देगा हमारी स्क्रीन पर, जो अभी हम हटा देते हैं। या कॉन्टैक्ट अस पे क्लिक कर देते हैं, कॉन्टैक्ट अस, यहाँ पर लिंक टू वेबसाइट और app where people can purchase your gift cards, या सेंड ईमेल पर क्लिक करते हैं। सेंड ईमेल पर ये लिखा हुआ है लिंक टू वेबसाइट और app where people, where can people purchase your gift cards online. इतना सब करने के बाद जब आप वापस अपने अकाउंट में जाते हैं तो आप देखते हैं यहाँ पर जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर फिर से पेजेस का ऑप्शन दिखाता है और पेजेस पर हम पेजेस पर क्लिक करते हैं तो ये दिखाता है कि आपका एक पेज रेडी हो चुका है फ्लिप शॉप के नाम से, जिस नाम से मैंने बनाया था, जैसा मैंने कवर पेज सेट किया था। इस पर क्लिक करने के बाद यह हमें कुछ इस तरीके की स्क्रीन शो करता है और ये कहता है कि आपको कंप्लीट योर पेज पर क्लिक करना है। कंप्लीट योर पेज पर क्लिक करते हैं तो अपडेट डिस्क्रिप्शन में ये कह रहा है कि अपने पेज के बारे में कुछ लिखिए यहाँ पर कि आप क्या करेंगे इस पेज का। मैंने यहाँ लिख दिया कि this page is about to sell the products और इसके बाद मैं इसको सेव कर देता हूँ। Update phone number, phone number पूछ रहा है आपसे। यहाँ पर आप चाहें तो दे सकते हैं कि my page does not have phone number, या अगर आपको कोई फ़ोन नंबर देना है तो दे भी सकते हैं। जहाँ पर ये प्लस वन लिखा हुआ है इसकी जगह पर आप कंट्री सिलेक्ट करके जो भी कंट्री है आपकी वो यहाँ से जो भी कंट्री है उसका कोड यहाँ से ले सकते हैं। मैं ले नहीं रहा हूँ तो मैं इसको यहाँ पे कर देता हूँ my page does not have any phone number. मैं इसको सेव पर क्लिक करता हूँ और सेव पर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का आएगा मैसेज इंटर वेबसाइट, और मैं कर देता हूँ my page doesn't have a website. इसको भी मैं सेव कर देता हूँ। इसको सेव करने के बाद अपडेट ईमेल एड्रेस, मैं एक ईमेल एड्रेस दे देता हूँ और इसको भी मैं सेव कर देता हूँ यहाँ से। इसको करने के बाद ये पूछ रहा है कि आपको आवर्स कंप्लीट करने कि आपका जो भी बिजनेस है वो 24 आवर ओपन रहता है या उसके कुछ टाइमिंग्स हैं, वो आप टाइमिंग यहाँ से सेट कर सकते हैं।
आप चाहें तो एडिट आवर्स में जा करके यहाँ से इसकी सेटिंग कर सकते हैं कि आपको ये किस किस दिन आपको ये बिजनेस ओपन रहता है, मंडे ट्यूसडे, जिस पे जिस पे आप क्लिक करते जाएंगे वो दिन यहाँ से सेट हो जाएगा, मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे जैसे भी, ठीक है। तो आपको अगर नहीं करना है तो आप यहाँ से इसको हटा दीजिए और डन पर क्लिक कर देते हैं। मैं इसको कर देता हूँ ऑलवेज ओपन पर, ऑलवेज ओपन।
सब्सक्राइब करिए हमारे Knowledge Bin College YouTube channel को और दबाइए इस घंटे को ताकि आपको मिल सके हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले, और ये बिल्कुल फ्री है।
और इसके बाद मैं इसको सेव कर देता हूँ। यहाँ पर ये आपको बता देगा कि पूरे आपके बारे में कि आपका जो पेज है उसका क्या नाम है, किस पर्पज़ के लिए, कोई वेबसाइट है या नहीं है, कॉन्टैक्ट क्या है, लोकेशन उसका क्या है। लोकेशन के लिए आप यहाँ से लोकेशन दे सकते हैं कि किस लोकेशन पर आप यहाँ से पूरा लोकेशन सेट कर दीजिए, ठीक है। और आवर्स मैंने बता दिया, ऑलवेज ओपन, मोर में नन, प्राइस रेंज कुछ दिया नहीं मैंने। यहाँ से अब हम वापस आ जाते हैं। अब आप वापस आते हैं अपने पेज पर और यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर तीन ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, overview, ads and notification. Overview पर जा करके हम यहाँ पर देखते हैं कि यहाँ पर ये पूरा दिखा देता है आपको। इसके बाद जब हम यहाँ आते हैं तो यहाँ पर यह हमें दिखा रहा है ओवरव्यू, एड्स एंड नोटिफिकेशन। हम ओवरव्यू पर क्लिक करते हैं तो यह हमें दिखा रहा है कि आपके पेज पर जो जो एक्टिविटीज़ हुई हैं, जैसे create post, photo, create story, या आपको कोई पोस्ट क्रिएट करनी है, उन सब चीज़ों के लिए आपको जानकारी दे रहा है। और इसके अलावा जो दूसरा ऑप्शन था यहाँ पर वो एड्स का था। इस पर जब हम क्लिक करते हैं तो वो ये हमें दिखाता है कि आपको अपने पेज को प्रमोट करना है। Ad ads can help you connect with people who might be interested in your business. Recommended. Get started with automated ads, get more website visitors, promote your page या get more leads. Means आपको अगर आपके पेज को अगर प्रमोट करना है तो यहाँ से आप ये सारे काम कर सकते हैं ताकि इजीली मीन आसानी से लोगों तक आपके पेज की रीच हो सके। अगर पेज को प्रमोट करना है तो इसी प्लेस से हम इसको प्रमोट भी कर सकते हैं ताकि लोगों तक आसानी से ये पहुंचे। प्रमोट योर पेज पर हम क्लिक करेंगे और प्रमोट योर पेज पर क्लिक करते ही कई सारे ऑप्शंस ये हमें दिखाएगा, जिसमें कह रहा है people you sorry this page is about to sell products, उसने पूरा बता दिया। People you choose through targeting, location, living in United State, या आपको जो बदलना है तो आप बदल भी सकते हैं। एज 18 से 65 तक है। डेली बजट कह रहा है हंड्रेड रुपीज़ आपका बजट है, या 140 या 350 है। चूज़ योर ओन, आप अपने अकॉर्डिंग बजट ले सकते हैं। ड्यूरेशन कितने दिन का, पाँच दिन या पाँच दिन से कम। Run this ad until four June, कह रहा फोर जून तक आपको ये ऐड रन करना है या कब तक रन करना है, पूरा इसको जानकारी देनी होगी। और पेमेंट का मेथड पूछता है और फिर प्रमोट पेज पर हम क्लिक कर देते हैं तो इससे हमारा पेज प्रमोशन पर चला जाता है।
इसके बाद यहाँ से बैक होकर के आपको दिखाते हैं कि यहाँ पर जो एक ऑप्शन था ओवरव्यू एड्स के बाद नोटिफिकेशन, इस पर जब हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर से हमें जानकारी मिलती है कि अगर इसके अंदर कोई नोटिफिकेशन आया है या किसी ने इसको लाइक किया है तो उसके बारे में पूरा यहाँ पर आपको मैसेज मिल जाएगा। इसके बाद जो एड्स था नोटिफिकेशन, फिर हम मोर पर क्लिक करते हैं। मोर पर क्लिक करने के बाद हमें ये ऑप्शंस दिखाता है। इसमें नीचे आएंगे हम तो यहाँ पर एडिट पेज और एडिट पेज इन्फो, यहाँ एडिट पेज पर क्लिक करके हम पेज में बहुत सारे चेंजेस कर सकते हैं। जैसे जो हमारी करंट टेम्पलेट है उस टेम्पलेट को हम चेंज कर सकते हैं। टेम्पलेट में हम एडिट पर जाएंगे तो बैकग्राउंड जो, जो हमें दिख रहा है थोड़ा सा अपने अकॉर्डिंग हम इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं। शॉपिंग, बिजनेस बहुत सारे दिखा रहा है, तो कोई भी हम यहाँ से ले सकते हैं। मैं बिजनेस ले लेता हूँ, ठीक है। तो ये टेम्पलेट यहाँ से सेट कर देंगे। टेम्पलेट सेट करने के बाद page header, the header shows that set your apart with a photo and more. Page header, page में कोई ऊपर हेडिंग देना चाहते हैं। पेज की इन्फो में एडिट और add page contact details, name, hours and more, जो ऑलरेडी मैं आवर्स वगैरह फिल कर चुका हूँ। Buttons, buttons let take action on your page. इसके बाद हम सेटिंग्स पर नीचे जो दिख रहा है ये सेटिंग्स पर जाएंगे और सेटिंग्स पर जाने के बाद हमें general, page info, messaging, notifications और बहुत सारी चीज़ें दिख रही हैं। यहाँ पर आके आप जनरल पर क्लिक करेंगे तो जनरल पर आकर के क्लिक करने से क्या होगा, ये दिखा रहा है allow post and story sharing to stories and story sharing to stories, means when this is on anyone on Facebook can share your page story, किसी को शेयर करा सकता है। इसको हमेशा ऑन रखिए तो अच्छा रहेगा। पेज को अगर रिमूव करना चाहें तो यहाँ से रिमूव भी कर सकते हैं। पेज की विजिबिलिटी पब्लिश और अनपब्लिश दो चीज़ें शो कर रहा है। मीन्स अगर पब्लिश पे ये क्लिक रहा तो ये पेज आप सबको विजिबल होगा और अनपब्लिश का मतलब ये पेज हाइड हो जाएगा। सिमिलर पेज सजेशंस का मतलब हुआ include flip shop when recommended similar pages, means इस तरीके के और भी पेजेस हैं उनके बीच में आपका पेज भी दिखना चाहिए या नहीं दिखना चाहिए, इसको हमेशा ऑन रखिए तो बेटर रहेगा। इसके बाद हम मैसेजिंग पर क्लिक करते हैं। मैसेजिंग पर क्लिक करने के बाद जो हमें स्क्रीन मिलेगी, एक रहा इंस्टेंट रिप्लाई, इस पर हम क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने से अगर कोई भी हमें कांटेक्ट करेगा तो उसे इंस्टेंट रिप्लाई मिल जाएगा। आई मीन हमारे फेसबुक की तरफ से उसको मैसेज मिल जाएगा, लेकिन क्या मैसेज मिलेगा वो मैसेज यहाँ पर हम योर इंस्टेंट रिप्लाई में जा करके टाइप करेंगे। और इतना करने के बाद मैं इसको सेव कर लूँगा। इसके अलावा जो इसमें ऑप्शन है अवे ऑप्शन, अवे मैसेज, इस पर हम क्लिक करेंगे तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर उस वक्त अगर कोई आपके पेज पर आता है और मैसेज उसको नहीं पहुंचता है तो ये बोल रहा है कि thanks for the message, we are away and can not respond at this time. मतलब उस वक्त मैसेज नहीं किया लेकिन बाद में we appropriate Appreciate you getting in touch, मतलब इस तरीके का मैसेज, या आप जो भी मैसेज देना चाहें यहाँ पर क्लिक करके एक मैसेज लिख सकते हैं और वो मैसेज उसको पहुँच जाएगा। तो पेज रोल पे क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ से हम किसी और को अपना एडमिन बना सकते हैं। एडमिन बनाने के लिए ऐड पर्सन टू पेज पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर जिस पर्सन को हमें बनाना है उस पर्सन को यहाँ पर हम enter your security, please enter your password to continue, एक पासवर्ड पूछेगा, उस पासवर्ड को टाइप करने के बाद हम आगे बढ़ेंगे और फिर वो हमसे कहेगा कि आपको यहाँ पर किसी को एडमिन बनाना है या एडिटर बनाना है या मॉडरेटर बनाना है या एडवर्टाइज़र बनाना है, क्या बनाना है, जो भी आपको बनाना है वो यहाँ से आप बना सकते हैं। और अगर आप अपने इस facebook page को अपने इंस्टाग्राम अकाउंट से कनेक्ट करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर इंस्टाग्राम पे क्लिक करना होगा और इंस्टाग्राम पे क्लिक करते ही आपसे बताएगा कि आपको कनेक्ट इंस्टाग्राम अकाउंट, जिस अकाउंट को आपको क्लिक कर, कनेक्ट करना है इसके साथ आप कनेक्ट अकाउंट पर क्लिक करेंगे और ये अब यहाँ पर आपको अपना इंस्टाग्राम का अकाउंट और पासवर्ड देना है, तो आपका इंस्टाग्राम का अकाउंट और आपका फेसबुक का अकाउंट कनेक्ट हो जाएगा। इसका बेनिफिट ये होगा कि जैसे ही अगर आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट में कुछ भी पब्लिश करेंगे तो उसका सेम कंटेंट आपके फेसबुक अकाउंट पर भी पब्लिश ऑटोमेटिकली हो जाएगा, आपको दोनों जगह पर नहीं करना है। इसके बाद यहाँ से वापस जाता हूँ। इसके बाद हम यहाँ आते हैं। यहाँ पर से अगर हम किसी अपने फ्रेंड को इनवाइट करना चाहते हैं तो इनवाइट फ्रेंड पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम सर्च करेंगे फ्रेंड को और फ्रेंड को यहाँ से इनवाइट कर सकते हैं। और इसके अलावा जो लास्ट ऑप्शन है कॉपी पेज लिंक, इस पर क्लिक करते हैं तो आपके पेज का जो भी लिंक होगा वो कॉपी हो जाएगा और उसके बाद हम इसको कहीं शेयर कर सकते हैं। जैसे किसी अपने फ्रेंड को शेयर कराना है, व्हाट्सएप पर शेयर करा दीजिए, फेसबुक पर शेयर करा दीजिए, ताकि वो उस पर सिंपल एक बार क्लिक करके ही आपके पेज पर पहुंच जाए। अब जो आपका पेज था फ्लिप शॉप, ये फ्लिप शॉप आपका पेज रेडी है, लेकिन आपने चूंकि अभी तक अपना कोई यूज़र नेम नहीं बनाया है, ये दिखा रहा है उसके जस्ट नीचे create page at the rate user name. तो अगर आप अपना यूज़र नेम क्रिएट करना चाहें तो सिंपली इसी पर ला करके क्लिक करेंगे और क्लिक करते ही ये आपको जिस स्क्रीन पर ले जाएगा, यहाँ पर यह कह रहा है कि आपको अपना यूज़र नेम यहाँ पर देना है। तो यहाँ पर हम यूज़र नेम टाइप करेंगे। इसके बाद हम वापस स्क्रीन पर आते हैं और यहाँ पर देखिए ऑप्शन दिखा रहा है कि आपको पोस्ट पर क्लिक करना है। हम पोस्ट पर क्लिक करते हैं तो ये कह रहा है कि आप यहाँ से कोई भी पोस्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पर कोई भी फ़ोटोज़ ले लेते हैं, अगर कोई फ़ोटो शेयर करनी है यहाँ से कोई भी फ़ोटो पिक करते हैं और इस फ़ोटो को पिक करते हैं और नेक्स्ट पर क्लिक कर देते हैं। इसके बाद जो भी आपको यहाँ पर लिखना है वो आप पोस्ट कर सकते हैं। और अगर इसके बाद आपको यहाँ पर शेयर पे क्लिक करना है, या अगर एडिट करना चाहें तो एडिट भी कर सकते हैं। यहाँ पर कई सारे ऑप्शन दिखा, ठीक है, तो इसमें से कुछ भी लोकेशन, इवेंट जो भी हम लेना चाहें यहाँ से ले सकते हैं, और अगर नहीं लेना है तो इसको हटा भी सकते हैं। अब इसके बाद सिंपली मुझे यहाँ पर शेयर पर क्लिक करना है और उसके क्लिक करते ही हमारा पेज यहाँ से, इस पेज पर ये पोस्ट शेयर हो जाएगी। यहाँ से जा कर के आप देख सकते हैं कि आपने रिसेंटली कौन सी पोस्ट की थी, वो पोस्ट आपको यहाँ पर दिखने लगेगी। ये पोस्ट आपने की थी, ये पोस्ट आपको सामने नज़र आ गई। और पोस्ट के बाद ये जो पोस्ट, फोटो, रिमोट, प्रमोट और ये व्यू एज, व्यू एज दिखा रहा है, इस पर आप क्लिक करिए तो ये आपको बताएगा कि आपका पेज पब्लिक को कैसा दिखेगा। व्यू एज पर जैसे हम क्लिक करते हैं ये आपको दिखा रहा है कि आपका पेज कुछ इस तरीके से लोगों को शो होगा। मतलब ऊपर ये हेडर आएगा, फिर यहाँ पर फ्लिप शॉप और प्रोडक्ट सर्विस जो हमने लिया था, ठीक है, और फिर जो भी पोस्ट मैंने की होगी, ठीक है, उसके बारे में पूरा जानकारी देगा ये हमें। तो फ्रेंड्स इस तरीके से कुछ आपका पेज क्रिएट हो जाएगा और उसके बाद आप उस पर जो भी जब भी पोस्ट करना चाहें पोस्ट कर सकते हैं। मेरे यहाँ नेट थोड़ा स्लो चल रहा है इस वक्त। तो ये रहा फ्रेंड्स कि आप अपने पेज को कैसे बनाएंगे, कैसे उस पर पोस्ट करेंगे, सब मैंने बता दिया। अब इस तरीके से आप इस पर जितने भी ऑप्शंस हैं उन सब तरीकों से आप इस पर अर्निंग कर सकते हैं, लेकिन आपके व्यूज़ उतने सारे होने चाहिए जितनी इसकी रिक्वायरमेंट है। और अगर इसको आप और ज़्यादा मैनेज करना चाहते हैं facebook page को, तो इसके लिए एक ऐप आता है facebook page manager, जो आप इंस्टॉल कर लीजिए अपने मोबाइल पर और वहाँ से उसको मैनेज कर सकते हैं। और अगर आप अपने लैपटॉप से या कंप्यूटर से कर रहे हैं तब उसको आपको इंस्टॉल करने की ऐप की ज़रूरत नहीं है। उसमें कई सारी ऐसी चीज़ें हैं जिससे आप इस पेज को अच्छे से मैनेज कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें दिखाएगा कि आप कितने व्यूज़ हैं, क्या है, कितनी पर डे मीन्स हिटिंग्स हो रही हैं आपके पेज के ऊपर, सब चीज़ आपको बता देगा। facebook page manager को कैसे शुरू करेंगे, इसके लिए हम प्ले स्टोर पे जाएंगे और हम आपको थोड़ा सा यहाँ से दिखा देते हैं। यहाँ पर आप लिखेंगे facebook page manager, ये जो आइकन आ गया ऊपर वाला, इस पर क्लिक करेंगे और इसी को हम इंस्टॉल कर लेंगे। ये 67 एम बी का है। इंस्टॉल करने के बाद जो जिस आईडी से, मतलब जो फेसबुक का आपने अकाउंट बनाया था उस अकाउंट से इसको लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद पूरी डिटेल ये खुद ही आपको दिखाने लगेगा कि कैसे काम करना है।